jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। मनोज तिवारी, निशिकांत दुबे समेत नौ लोगों पर प्राथमिकी दर्ज। देवघर पुलिस ने गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, दिल्ली के भाजपा सांसद Manoj Tiwari, airport director Sandeep Dhigra, pilot समेत नौ पर वायुयान सुरक्षा मानक के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए कुंडा थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। प्राथमिकी एयरपोर्ट के सुरक्षा प्रभारी डीएसपी सुमन आनंद के बयान पर दर्ज कराई गई है। मामला 31 अगस्त का है। आरोप लगाया गया है कि दिन शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर चार्टर्ड प्लेन के यात्री सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, सांसद मनोज तिवारी, भाजपा नेता कपिल मिश्रा सहित अन्य और उन्हें छोड़ने आए लोग एयरपोर्ट पहुंचे। सभी यात्रीगण प्लेन के अंदर चले गए। कुछ देर बाद प्लेन का दरवाज़ा खुला और पायलट नीचे उतरे। पायलट एटीसी की तरफ गए। डीएसपी ने कहा है कि जब वह एटीसी के कंट्रोल रूम में पहुंचे तो डायरेक्टर संदीप ढींगरा व पायलट पहले से ही मौजूद थे। वहां पायलट एटीसी कर्मियों पर दबाव डाल रहे थे कि चार्टर प्लेन को उड़ान का क्लियरेंस दिया जाए। कुछ ही देर बाद सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे और मनोज तिवारी समेत चार लोग एटीसी रूम में पहुंच गए। डीएसपी का आरोप है कि उक्त लोगों ने जल्द क्लियरेंस देने का दबाव बनाया है। रामगढ़ के रजरप्पा मंदिर के पास भैरवी नदी में बह गया युवक। रामगढ़ में प्रसिद्ध शक्तिपीठ रजरप्पा मंदिर स्थित दामोदर भैरवी संगम में शनिवार की सुबह देखते ही देखते पल भर में एक युवक का जल समाधि हो गया। दरअसल गोला प्रखंड के पिपराजरा ग्राम निवासी संतोष माझी उम्र 35 वर्षीय शुक्रवार की सुबह छिलका पुल पार कर मंदिर की दिशा की ओर जा रहा था। इसी दौरान भैरवी नदी के पानी के तेज बहाव में आ गया। छिलका पुल के ऊपर से बह रहे पानी से होकर पार करने के दौरान वहां पर मौजूद दुकानदारों ने आवाज़ लगाकर उसे पुल से होकर इधर आने से मना करते रह गए, लेकिन वह नहीं माना और नदी में समा गया। अभी तक युवक को नदी से निकालने की कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। लोहरदगा में लव जिहाद, युवक गिरफ्तार। Jharkhand के लोहरदगा जिले की महिला थाना पुलिस ने एक मुस्लिम युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। उक्त युवक पर नाम छुपाकर हिंदू नाबालिग को अपने प्रेम जाल में फंसाकर उसका शारीरिक शोषण करने का आरोप है। इस मामले की जब पोल खुली तो नाबालिग पीड़िता को हत्या का प्रयास करने का भी मामला सामने आया, जिसे लेकर हिंदू संगठनों ने रोष व्यक्त किया। इस गंभीर मामले को लेकर लोहरदगा महिला थाना में भादवी की धारा तीन सौ छिहत्तर, चार सौ सत्ताईस, तीन सौ उनासी, चार सौ अठारह, तीन सौ सात और पोक्सो एक्ट की धारा छः के तहत कांड संख्या छब्बीस बाई बाईस में प्राथमिकी दर्ज करते हुए आरोपित रबानी अंसारी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। उग्रवादियों से विदेशी हथियार मामले की जांच एनआईए करेगी। Jharkhand में उग्रवादियों के पास से बरामद विदेशी हथियार मामले की जांच कर रही एनआईए की नज़र अब हाल के दिनों में बरामद विदेशी हथियार पर भी है। एक दिन पहले ही चतरा में उग्रवादी संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी के उग्रवादी जोनल कमांडर भैरव गांजू को अत्याधुनिक अमेरिकन राइफल व पुलिस से लूटे गए इंसास के साथ गिरफ्तार किया गया था। जुलाई में लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र स्थित सीरम जंगल में भी टीएसपीसी के उग्रवादियों के विरुद्ध छापेमारी में 40 एमएम ग्रेनेड मिला था। इन सभी हथियार व कारतूसों की विदेशी कनेक्शन की सूचना के बाद ही एनआईए गोपनीय तरीके से पूरे मामले की जांच कर रही है। पूर्वी सिंहभूम में मरे सुअरों के सैंपल जांच भोपाल में होगी। जमशेदपुर और आसपास के इलाके में सुअरों की हो रही मौत की जांच में तेजी लाई गई है। पशुपालन पदाधिकारी सुरेंद्र कुमार के निर्देश पर लगातार टीम गांवों का दौरा कर रही है। पटमदा, कमलपुर और आसपास के इलाके में हुई सुअरों की मौत के बाद सैंपल का कलेक्शन लिया गया। इसके बाद इसको जांच के लिए Ranchi से भोपाल भेजा जाएगा। वैसे इस बात के संकेत मिल चुके हैं कि सुअरों की मौत अफ्रीकन स्वाइन फीवर के कारण हुई है। वैसे पुष्टि सैंपल की रिपोर्ट आने के बाद ही होगी। पशुपालन पदाधिकारी सुरेंद्र कुमार ने बताया है कि पटमदा, कमलपुर, चाकुलिया में सुअरों की मौत के बाद सैंपल की जांच की गई है। सिमडेगा में दिन दहाड़े डेढ़ लाख की लूट। Jharkhand के सिमडेगा जिले के जलडेगा थाना क्षेत्र अंतर्गत ओड़गा रोड में घाघ नदी के समीप तीन हथियारबंद अपराधियों ने दीपक कुमार साहू उर्फ कारू नामक कारोबारी से दिन दहाड़े डेढ़ लाख रुपए की लूट ली। यह घटना शनिवार के दिन करीब नौ बजे की है। घटना के अंजाम देने के बाद सभी अपराधी ओड़गा की ओर भाग निकले। इधर घटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने क्षेत्र में नाकाबंदी कर अपराधियों को पकड़ने के लिए अभियान शुरू कर दी है। दिल्ली से एनसीएससी की टीम पहुंची पलामू। Jharkhand के पलामू जिले के पांडु थाना क्षेत्र के मोरूमातू गांव के 10 महादलित परिवारों के घर को ध्वस्त कर उन्हें खदेड़ देने का मामला दिल्ली तक पहुंच गया है। यह अमानवीय जुल्म की कार्रवाई मुस्लिम समुदाय के तरफ से की गई। इस मामले को राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी ने गंभीरता से लिया है। आयोग की चार सदस्य टीम पीड़ितों से मुलाकात कर घटना की जानकारी प्राप्त करने के लिए दिल्ली से पलामू पहुंची है। टीम के सदस्य पांडु थाना के पुराने भवन में पीड़ित महादलित परिवार के सदस्यों से मिल रहे हैं।
लातेहार में रेलकर्मी पर अज्ञात अपराधियों ने किया हमला। Jharkhand के लातेहार जिला के बरकाकाना बरवाडीह रेलखंड अंतर्गत बरवाडीह रेलवे स्टेशन में पदस्थापित सहायक लोको पायलट रविंद्र कुमार पर अज्ञात अपराधियों के द्वारा शुक्रवार की मध्य रात्रि ड्यूटी जाने के क्रम हमला कर दिया गया। हमलावरों ने बाजार स्थित पीपल पेड़ के समीप रास्ते में अंधेरे का फायदा उठाकर इस घटना को अंजाम दिया है। मिली जानकारी के अनुसार अपराधियों ने गन या किसी लोहे से उनके सर पर वार किया, जिससे वह बुरी तरह घायल हो गए। जिसके बाद घायल रविंद्र कुमार का मोबाइल और पर्स लूटकर अपराधी फरार हो गए। घायल लोको पायलट का इलाज बरवाडीह के रेलवे अस्पताल में किया गया। उसके बाद सिर और कान में ग्यारह टांके लगाए गए हैं। चतरा में शराबियों ने पुलिस पर किया हमला। चतरा के मयूरहंड थाना क्षेत्र के देबादौरी गांव में शुक्रवार की रात शराबियों ने Jharkhand पुलिस बल पर जानलेवा हमला कर दिया, जिसमें एक जवान घायल हो गया। शराबियों ने पुलिस की गाड़ी को क्षतिग्रस्त कर दिया है। जानकारी के अनुसार मयूरहंड थाना पुलिस रात्रि गश्त पर थी। रात करीब 10 बजे गश्ती दल सोकी पंचायत के देबादौरी गांव के फुटानी चौक पहुंची। चौक पर दर्जनों लोग बैठकर शराब पीकर एक दूसरे को गाली गलौज कर रहे थे। गश्ती दल के जवानों ने सभी को वहां से हटाने की कोशिश की। शराबी पुलिसकर्मियों से उलझ गए और असंसदीय शब्दों का प्रयोग करने लगे। इतना ही नहीं, हाथापाई पर भी उतर आए। भारतीय नौसेना का गौरव आईएनएस विक्रांत से बोकारो स्टील प्लांट का कनेक्शन। भारतीय नौसेना में पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत आईएनएस विक्रांत शुक्रवार को शामिल हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे देश को समर्पित किया। आईएनएस विक्रांत के लिए बोकारो स्टील प्लांट ने 7000 ton DMR grade specialist steel की आपूर्ति की है। वर्ष 2002 में सबसे पहले यहाँ हॉट ट्रिपल मिल में इसकी रोलिंग की गई थी। राउरकेला और भिलाई में भी लगभग इसी समय इसका उत्पादन शुरू हुआ था। जहाज के पतवार में बीएसएल का स्टील लगा हुआ है। सेल बोकारो स्टील प्लांट को गौरव है कि इसने न केवल आईएनएस विक्रांत के महत्वपूर्ण भागों के लिए डीएमआर युद्धपोत ग्रेड स्टील की आपूर्ति की, बल्कि पिछले 20 वर्षों के दौरान देश में ही युद्धपोत ग्रेड स्टील के उत्पादन से जुड़ी प्रक्रिया में भारतीय नौसेना के साथ अग्रणी भागीदारी है। भारत में डिफेंस ग्रेड स्टील के आरंभिक परीक्षणों में से एक बीएसएल में 2002 की शुरुआत में किया गया था। धन्यवाद।